आज हम बात करेंगे difference between gram panchayat and Gram Sabha. Gram panchayat lower tier है पंचायती राज का, जो विलेज लेवल पर फंक्शन करता है। ये एक टेम्पररी बॉडी है। इसका मेन फोकस है welfare and development of the village पर। सारा जो डेवलपमेंट होता है विलेज पर वो देखता है Gram Panchayat, ठीक है। Gram Panchayat में जो मेंबर्स होते हैं वो होते हैं वार्ड मेंबर्स और सरपंच, और जो मेंबर्स इसके इलेक्ट होते हैं वो होते हैं Gram Sabha के मेंबर्स, Gram Panchayat के मेंबर्स को डायरेक्टली इलेक्ट करते हैं। और Gram Panchayat में महीने में एक बार मीटिंग होना कंपलसरी है, ठीक है। अब बात करते हैं Gram Sabha की। Gram Sabha एक लेजिस्लेटिव बॉडी है जो विलेज लेवल पर ऑपरेट करती है। ये एक परमानेंट बॉडी है और इसमें जो मेंबर्स होते हैं वो वो मेंबर्स होते हैं विलेज के जिनका नाम होता है वोटर लिस्ट में, जिनका नाम रजिस्टर होता है वोटर लिस्ट में, वो मेंबर्स होते हैं Gram Sabha में। इसका जो मेन फोकस रहता है वो रहता है पंचायत के जो डेवलपमेंट प्रोग्राम्स होते हैं, स्कीम्स होती हैं, उस पर मेन फोकस रहता है Gram Sabha का, ठीक है। इसमें जो मेंबर्स होते हैं वो इलेक्टेड नहीं होते, आर not elected, ठीक है। और इसमें जो महीने मीटिंग का जो रहता है इसमें वो रहता है कि साल में दो बार मीटिंग होना Gram Sabha में कंपलसरी है, ठीक है। और अगर हम ओवरऑल बात करें तो पंचायत, Gram Panchayat में जो मेंबर्स होते हैं वो बहुत वाइज होते हैं, एल्डरली होते हैं और बेसिकली जो वो इलेक्ट होते हैं वो इलेक्ट होते हैं लोकल कम्युनिटी में से। और जो भी डिस्प्यूट्स होते हैं बिटवीन इंडिविजुअल्स एंड विलेजर्स, तो वो पंचायत के जो मेंबर्स होते हैं वो डिस्प्यूट सॉल्व करते हैं, ठीक है। और जो लीडर ऑफ पंचायत होता है उसे हम बोलते हैं सरपंच, ठीक है।